उत्तर प्रदेश से आ रही धान पर कार्यवाही करने मंगलवार को जिला प्रशासन के एक्टिव मोड में आते ही अधिकारियों ने ताबड़तोड़ कार्यवाही शुरू की। मंगलवार शाम एसडीएम बलवीर रमन के निर्देश पर नायब तहसीलदार रविंद्र पटेल ने कटनी तहसील के ग्राम देवरी टोला में एक गोदाम में रखी 450 बोरी धान जब्त कर ट्रक सहित माधवनगर थाने में खड़ा कराया। वहीं बरही में तहसीलदार एस एन त्रिपाठी ने उत्तर प्रदेश से धान लेकर आए दो ट्रक बरही थाने के सुपुर्द किए। दैनिक भास्कर में उत्तर प्रदेश की धान समर्थन मूल्य पर खपाने की खबर प्रकाशित होने के बाद कलेक्टर प्रियांक मिश्रा के निर्देश पर अपर कलेक्टर रामानुज टोप्पे ने प्रत्येक अनुविभाग के लिए एसडीएम के नेतृत्व में आठ सदस्यीय टीम गठित कर उत्तर प्रदेश से आने वाली धान जब्त कर पुलिस अभिरक्षा में देने के निर्देश दिए हैं।